सितंबर 2020 में Indian Navy के नए प्रोजेक्ट 17A क्लास के तीसरे frigate को Mazagon Dock Limited Mumbai के Shipyard में लॉन्च किया गया। प्रोजेक्ट 17A क्लास के ये frigates Indian Navy के नेक्स्ट जनरेशन frigates हैं, जो कि प्रोजेक्ट 17 यानी शिवालिक class frigate जो ऑलरेडी Indian Navy की सर्विस में है, की बहुत ही एडवांस वर्जन है। फ्यूचर में प्रोजेक्ट 17A क्लास के Ships Indian Navy के सबसे एडवांस frigates होंगे और नए विशाखापत्तनम क्लास डिस्ट्रॉयर के साथ Indian Ocean में ऑपरेट करेंगे। Guarding India के इस वीडियो में हम आपको Indian Navy के इस नए प्रोजेक्ट 17A class frigates की सभी एडवांस कैपेबिलिटी के बारे में बताएंगे। तो स्टार्ट करते हैं फिर। प्रोजेक्ट 17A class frigates को नीलगिरी क्लास के नाम से जाना जाएगा। मैं आपको बताना चाहूंगा कि INS Nilgiri आजाद भारत में बनाया गया पहला बड़ा वॉरशिप था, जिसे 1972 में Indian Navy में शामिल किया गया था और लगभग 34 इयर्स की सर्विस के बाद 1996 में रिटायर किया गया था। इसीलिए ये माना जाता है कि पुराने नीलगिरी क्लास ने आजाद भारत में वॉरशिप बिल्डिंग की शुरुआत की थी और इसीलिए Indian Navy के नए एडवांस स्टील frigates का भी नाम नीलगिरी क्लास रखा गया है। प्रोजेक्ट 17A क्लास यानी Nilgiri class frigate, project 17 class यानी शिवालिक क्लास जो कि Indian Navy के पहले Stealth frigate थे का इंप्रूव्ड वर्जन है। India ने शिवालिक क्लास के तीन frigate बनाए हैं, जिनका नाम आईएनएस शिवालिक, आईएनएस सतपुरा और आईएनएस सह्याद्री है। शिवालिक क्लास के इन frigates को बनाने के बाद Indian Navy को यह लगा कि इस डिजाइन को और भी इंप्रूव किया जा सकता है और काफी रिसर्च के बाद प्रोजेक्ट 17A क्लास यानी नीलगिरी class frigates की डिजाइन फाइनल की गई। नीलगिरी class frigates की Stealth डिजाइन शिवालिक क्लास से भी ज्यादा एडवांस है, जिससे दुश्मन के रडार इसे आसानी से नहीं देख पाएंगे। नीलगिरी क्लास में इंफ्रारेड सिग्नेचर रिडक्शन यानी शिप से निकलने वाली गर्मी को कम करने वाले सिस्टम लगाए गए हैं। इसके अलावा नीलगिरी क्लास को एकॉस्टिक सिग्नेचर रिडक्शन यानी पानी के अंदर इसकी नॉइस को कम करने के लिए स्पेशली डिजाइन किया गया है, जिससे एनिमी सबमरीन्स नीलगिरी क्लास के Ships को आसानी से नहीं देख पाएंगी। नीलगिरी क्लास की इन एडवांस Stealth Technology के चलते इन Ships को ढूंढना दुश्मन के रडार के लिए बहुत ही मुश्किल होगा। अब बात करते हैं नीलगिरी क्लास के सेंसर्स की, यानी कि वो इक्विपमेंट जिससे नीलगिरी क्लास Ships दुश्मन के Ships और सबमरीन्स को ढूंढेंगे। नीलगिरी class frigates में Israeli E L M two two four eight M F star active electronically scanned array naval radar use किया जाएगा। Israeli M F star radar का पूरा नाम multi function surveillance track and guidance radar है और इसे दुनिया के सबसे एडवांस रडार में से एक माना जाता है। एम एफ स्टार रडार एक साथ कई काम कर सकता है, जिससे नीलगिरी क्लास में शिवालिक क्लास से बहुत कम एंटीना का यूज करना पड़ता है। एम एफ स्टार की रेंज 450 किलोमीटर से ज्यादा है और ये किसी भी एनिमी फाइटर को 250 किलोमीटर की दूरी से ही देख सकता है।
एमएफ स्टार एक फुल्ली ऑटोमेटेड राडार है जो कि ऑटोमेटिकली एनिमी के Ships, फाइटर जेट्स, यूएवीज और एंटीशिप मिसाइल्स को डिटेक्ट कर सकता है। इतना ही नहीं, एमएफ स्टार राडार एक ऐसा यूनिक राडार है जो कि एक साथ anti ship missiles, anti aircraft missiles और बाकी वेपन्स को भी गाइड कर सकता है। एमएफ स्टार एक साथ बहुत सारे टारगेट्स को अलग-अलग वेपन से इंगेज कर सकता है और इसीलिए नीलगिरी क्लास frigates दुश्मन के बड़े अटैक का भी बड़ी ही आसानी से सामना कर सकते हैं। एनिमी सबमरीन से लड़ने के लिए नीलगिरी क्लास frigates में डीआरडीओ और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा बनाए हुए third generation H U M S A N G sonar लगाया गया है। हमसा एनजी एक्टिव और पैसिव दोनों मोड में काम कर सकता है और ये एनिमी सबमरीन्स और टॉर्पीडोज को बड़ी आसानी से देख सकता है। नीलगिरी क्लास के Stealth डिजाइन और इसके एडवांस सेंसर के बारे में बताने के बाद अब हम आपको नीलगिरी क्लास frigate के वेपन्स के बारे में बताएंगे। नीलगिरी क्लास frigates के सबसे बड़ा वेपन इसमें लगी आठ brahmos मिसाइल्स होंगी। मैं आपको बताना चाहूंगा कि 500 किलोमीटर रेंज वाली brahmos missile को india और रशिया ने मिलकर बनाया है और इसे दुनिया की सबसे खतरनाक एंटीशिप Missile माना जाता है। brahmos missile मैक थ्री यानी कि 3700 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ती है और दुनिया के किसी भी शिप या लैंड बेस्ड टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकती है। नीलगिरी क्लास का दूसरा सबसे बड़ा वेपन इसमें लगी बत्तीस Barak eight surface to air missile system है। Surface to air missile को हम सैम भी बुलाते हैं। Barak eight को india और Israel ने मिलकर बनाया है और ये किसी भी तरह के एयर स्ट्राइक का सामना कर सकती है। Barak eight सैम की रेंज 100 किलोमीटर है और ये किसी भी यूएवी, हेलीकॉप्टर, फाइटर जेट और एंटीशिप Missile को डिस्ट्रॉय कर सकती है। Barak eight missile एनिमी की बैलिस्टिक मिसाइल्स को भी डिस्ट्रॉय कर सकती है और इसका यूज india की कोस्टल सिटीज को चाइनीज या पाकिस्तानी Missile अटैक से बचाने के लिए भी किया जा सकता है। Barak eight सैम की एक और एडवांटेज ये भी है कि एक वर्टिकल लॉन्च सिस्टम है जिसमें मिसाइल्स को अलग-अलग कंटेनर लॉन्चर में रखा जाता है, जिससे एक साथ कई Barak eight सैम फायर की जा सकती हैं। इससे पहले Indian Navy के frigate Russian shuttle surface to air missile use करते थे, जिसकी रेंज 30 किलोमीटर थी, जो कि Barak eight missile की 100 किलोमीटर रेंज से बहुत कम है। इसके अलावा शटल Missile को एक मैकेनिकल Missile लॉन्चर से फायर किया जाता है, जिससे एक समय में एक ही Missile फायर की जा सकती है। लेकिन अब Indian Navy एक साथ 100 किलोमीटर रेंज वाली कई Barak eight missile को लॉन्च कर सकती है, जिससे एनिमी एयरक्राफ्ट्स और मिसाइल्स का बच पाना इंपॉसिबल होगा। नीलगिरी क्लास का तीसरा सबसे बड़ा वेपन है अमेरिका की बनाई हुई 127 mm mark 45 light weight naval gun, जो कि नीलगिरी क्लास frigate के आगे लगाई जाएगी। इस गन की रेंज 37 किलोमीटर है और ये एनिमी Ships, एयरक्राफ्ट और कोस्टल टारगेट पर बहुत एक्यूरेट अटैक कर सकती है।
यूएसए में बनी ये गन पूरी तरीके से ऑटोमेटिक है और दुनिया के सभी एडवांस Ships पर लगाई गई है। नीलगिरी क्लास frigates में AK six thirty naval close in weapon system यानी कि CIWS लगाया गया है, जो कि एक fully automatic self defence system है। AK-630 CIWS में टोटल 630 mm गन्स होती है, जो कि 10,000 राउंड्स पर मिनट फायर करती है। AK-630 एक fully automatic radar control system है, जो कि नीलगिरी क्लास frigate के 4 किलोमीटर की रेंज में आने वाले किसी भी एनिमी मिसाइल्स या एयरक्राफ्ट को तुरंत डिस्ट्रॉय कर देगी। इसके अलावा नीलगिरी क्लास frigate में RBU 6000 anti submarine rockets लगाए गए हैं, जिनके रेंज 4 किलोमीटर हैं और ये अपनी रेंज में आने वाले किसी भी सबमरीन को डिस्ट्रॉय कर सकती हैं। अब आते हैं नीलगिरी क्लास के कंस्ट्रक्शन पर। नीलगिरी क्लास Indian Navy के ऐसे पहले Ships हैं जिन्हें मॉड्यूलर टेक्निक से बनाया जा रहा है। मॉड्यूलर Technology में Ships को छोटे-छोटे हिस्से यानी मॉड्यूलर में अलग-अलग लोकेशंस पर बनाया जाता है, जिनका वेट कई हंड्रेड टन्स भी होता है। एक बार सारे मॉड्यूल्स बन जाने के बाद शिप को असेंबल किया जाता है। मॉड्यूलर कंस्ट्रक्शन की दो बड़ी एडवांटेज है। पहला कि मॉड्यूलर Technology से शिप को बहुत ही कम समय में बनाया जा सकता है और दूसरा कि किसी भी मॉड्यूल को फ्यूचर में बहुत ही आसानी से अपग्रेड किया जा सकता है। डिफेंस मिनिस्ट्री ने Indian Navy के लिए नीलगिरी क्लास के सात frigates का ऑर्डर दिया है, जिसमें से चार Mazagon Dock Limited Mumbai और तीन frigates Garden Reach Shipbuilders and Engineers Kolkata में बनाए जाएंगे। नीलगिरी क्लास के तीन frigates की कॉस्ट लगभग 4000 करोड़ रुपीस होगी और पूरे प्रोग्राम की कॉस्ट लगभग 45,000 करोड़ रुपीस होगी, जिसमें कई इंपॉर्टेंट स्टेजेस भी इंक्लूड हैं। नीलगिरी क्लास के पहले frigates INS Nilgiri 2022 में Indian Navy में कमीशन होगा और 2025 तक नीलगिरी क्लास के सभी सात frigates Indian Navy की सर्विस में होंगे। आखिर में मैं आपको टीम Guarding India की तरफ से बताना चाहूंगा कि project 17A यानी Nilgiri class frigates Indian Navy के बहुत ही पावरफुल Ships होंगे और ये Indian Navy को Indian Ocean में Chinese Navy की बढ़ती हुई एक्टिविटीज को कंट्रोल करने की कैपेबिलिटी देंगे, जिससे Indian Ocean हमेशा india के कंट्रोल में रहेगा। इसी के साथ हम इस टॉपिक को इस वीडियो में यहीं पर एंड करते हैं। हो सके तो अपने फीडबैक कमेंट्स में जरूर बताइएगा। हम इसी तरह इंडियन आर्म फोर्सेस से रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अति आवश्यक है और घंटी के ऑप्शन को दबाना मत भूलिएगा, उसी से आपको हमारी नई वीडियो अपलोड्स की नोटिफिकेशंस मिलेगी। जय हिंद।